हरे कृष्णा। तो फाइनली हम ट्रेन में बैठ गए हैं। 20 मिनट ट्रेन हमारी लेट चल रही है। और ये रहे हमारे दोनों प्यारे से कुंजानंद बाबू। और ये जो पानी का स्प्रे जो मैंने आपको बॉटल बताई थी, ये वो है, हमने पहले स्प्रे कर दिया था, फिर वाइट वाली चादर बिछा दी थी, फिर लाला को हमने टॉवल के ऊपर अपने उनको अच्छे से लेटा दिया था थोड़ी देर के लिए। फिर हमने उन्हें भोग लगाया ये राजगिरे के सीरा का, हम लेके आए थे। ज़्यादा गर्म नहीं था, ठंडा तो हो ही गया था क्योंकि एसी की कूलिंग बहुत अच्छी थी। <laughs> तो हमने फटाफट दोनों जन को ऐसे बिठाया और लगा दिया था भोग। फिर हमने अच्छे से थोड़ी देर उनके हाथ पाँव दबाए थे क्योंकि बहुत थक गए थे, दोपहर में भी अच्छे से सोए नहीं थे। और जब भी आप अपने साथ लाला को लेके जाए ट्रैवलिंग में तो उनका सिंहासन या बास्केट जो भी चीज़ें आप रखिए। और जो मैंने आपको स्प्रे बताया था जिसमें गंगा जल या कोई भी चीज़, कोई भी पवित्र नदी का नदी का जल आप रखें और उसको स्प्रे करके ही लाला को फिर विराजमान कराएं। और ये पहुंच गए हम सूरत। लाला को लाला को तो बहुत लाड लड़ाया है लोगों ने ट्रेन में कि पूछो मत। एक माता जी हमारे सामने बैठी थी, वो तो लाला को गोदी में लेके आधे घंटे तक बैठी थी। खूब इंजॉय किया कुंज बाबू ने। फिर हमारा माला बचा था क्योंकि हमको पैकिंग करना था, टिफ़िन बनाना था, तो टाइम नहीं मिला, तो हमने अपनी माला भी किया। और माला करने का नियम मैं आपको बता देती हूँ। अगर आप यात्रा कर रहे हैं तो आप माला कर सकते हैं, बिना नहाए भी कर सकते हैं, शौच के बाद भी कर सकते हैं। तो आपका जो रूटीन है माला जाप का वो आपका छूटना नहीं चाहिए। फिर लाला का टाइम हो गया था तो हमने अच्छे से नंद बाबू को ये वाले बेड में सुलाया था क्योंकि इसमें ठंडी बिल्कुल भी नहीं लगती है और मस्त गरम गरम था। ये हमने कान्हा लवर्स से लिया था, अगर आप बुक करना चाहें तो उनके पास से बुक कर सकते हैं। और ये हमारे कुंज बाबू जाएंगे माता जी के पास ऊपर वाली सीट पे, क्योंकि एक सीट पे एक ही लाला सो सकते हैं, सीट इतनी बड़ी तो होती नहीं कि दो लाला को हम लेके सो सके। तो नंद बाबू उनके पास रहेंगे क्योंकि वो उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करती है और उनको नंद बाबू चाहिए थे। और ये रहे हमारे प्यारे से लाडले से हमारे कुंज बेटू। और हमने इनका बिस्तर बिछाया रेड कलर का, आ, हमारे पास टॉवल था थोड़ा सा हैवी वाला, उसके ऊपर, और दो तकिया हम लाला के लेके आए थे। लाला की तकिया पैर पे रखने के लिए, हाथ पे रखने के लिए ब्लैंकेट सब आप कैरी करके चलेंगे। और ये देखिए कान वान बांध के हमने मस्त इनको सुला दिया था। अब ये हो गई है सुबह और लोग मुझसे पूछ रहे थे कि आपका व्लॉग कौन बनाता है। देखिए मेरे साथ कोई ना कोई होता है तो मैं उन्हें कन्विंस कर देती हूँ व्लॉग बनाने के लिए, और वो लोग बहुत प्राउड फील करते हैं कि मैं इतना अच्छा काम कर रही हूँ श्री जी की कृपा से, और सब लोगों की सहायता भी हो जा रही है इस चीज़ से, तो कोई मना मुझे नहीं करता है। तो आप लोग की क्यूरियोसिटी ज़्यादा रहती है ये देखने में कि कौन बनाता है। <laughs> तो कुंज बाबू देखो कितने प्यार से अपनी मम्मी के पास सोए थे। आज ये पहली बार मेरे साथ सोए हैं मेरे बाजू में, वरना मैं अपने लाला को अपने पास नहीं सुलाती हूँ अपने बेड पे।
क्योंकि हम पीरियड्स में होते हैं, शौच करते हैं, उसी बेड पे लेटते हैं, तो उसमें लाला को सुलाना थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है। लेकिन ट्रैवलिंग में तो कुछ ऑप्शन नहीं है हमारे पास। हम नंद बाबू को भी अपने पास लेके आ गए, दोनों को अच्छे तरीके से। फिर हमने थोड़ा मालिश वालिश किया, थोड़ा लाड लडाया, फिर उठा दिया हम दोनों ने इनको अच्छे से। आप अगर शौच करने जा रहे हैं सुबह, तो जैसा मैंने आपको कहा था, गंगा जल अपने ऊपर छिड़क लीजिएगा, हाथ पाँव मुँह अच्छे से धो लीजिएगा, ब्रश वगैरह कर लीजिएगा, फिर आप लाला को स्पर्श कर सकते हैं। अब हमने दोनों बच्चों को अच्छे तरीके से उठा दिया है। कुंज बाबू ने तो बहुत इंजॉय किया है, मज़ा आ गया था, क्योंकि आज पहली बार घर से बाहर निकलने का मौका मिला है ना। और ट्रेन में आप कोशिश कीजिएगा कि अगर आपके पास बड़े ठाकुर जी हैं तो आप उनको ज़्यादा देर तक बिठा के ना रखें, क्योंकि ट्रेन इतनी ज़्यादा हिलती है कि कहीं उनको मतलब तकलीफ़ ना हो कमर में या हाथों में ज़्यादा हिलने की वजह से। तो आप उनको ज़्यादातर हो सके तो आप उन्हें लिटा के रखना, खाली भोग लगाने के टाइम पे आप उनको उठा सकते हैं। फिर हमने सुबह के भोग में एज़ यूजुअल हम लाला को पहले पिलाए थे हमने दूध, क्योंकि वो पहले उठते ही दूध पीते हैं और हम घर से दूध लेके आए थे। दूध मेरे पास वो ठंडा गर्म वाली बॉटल होती है, उसमें मैंने लिया था, लेकिन बारह घंटे से ज़्यादा दूध अगर आप रखेंगे तो वो फट जाएगा, तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखने का। अगर आपको ऐसा लगे तो आप बाहर से कोई अमूल दूध की बॉटल जो होती है बिना फ्लेवर वाली नॉर्मल, वो आप परचेस कर सकते हैं। हम इसलिए घर से ही लेके गए थे। सुबह सुबह हमने इसलिए लगा दिया कि बाद में दो तीन घंटे के बाद अगर फट गया तो टेंशन रहता है थोड़ा। तो फिर हमने दोनों जन को अच्छे तरीके से दूध पिलाया। और अगर मैं आपको एक और चीज़ बताती हूँ कि अगर हम ये जो फोर सीटर वाली अगर सीट पे बैठते हैं तो अगर सामने कोई है तो लाला को किसी के सामने आपको भोग नहीं लगाना है, आपको हमेशा पर्दा करके लगाना है। आप रिकॉर्डिंग में देख रहे हैं वो बात अलग है, लेकिन आँखों के सामने अगर कोई देखेगा तो नज़र लगने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। और ये देखिए पुल, लाला को हमने लगा दिया भोग। और ये देखिए कैसे तक सपोर्ट लेके तकिए का मस्त दोनों जन एंजॉय कर रहे हैं और इनको देख के सारे लोग एंजॉय कर रहे हैं। सबने बोला अरे हमने तो पहली बार ऐसे देखा है, कितने सुंदर लग रहे हैं। <laughs> लाला पूरी ट्रेन में हमारे छा गए थे, कुंज बाबू और नंद बाबू। नंद बाबू की तो आंखें देख के ही सब लोग कहते, कितनी सुंदर आंखें हैं, कितनी सुंदर आंखें हैं, है ना। मैं शका को नज़र लगा दिया, अब वापस जाके नज़र उतारना पड़ेगा दोनों जन का मुझे। अब हम लगाते हैं दोपहर का भोग, क्योंकि हम 11:45 को पहुंचने वाले हैं मथुरा। तो साढ़े नौ बजे हमने पारण कर लिया था, क्योंकि साढ़े दस का पारण का टाइम था, एकादशी था कल। तो आपने देखा होगा मैंने पर्दा लगा दिया था। और मेरी सखी बेचारी, सखी तो मेरे रिकॉर्डिंग कर रही है, दूसरे एक हमारे सखा हैं वो पर्दा लेके खड़े थे। <laughs> सब कॉपरेट करने में लगे थे। और ये हमने जो आलू और मटर की जो सलोनी बनाई थी वो, और मेथी का पराठा, ये दोनों हमने लाला को अच्छे तरीके से भोग लगाया। और कल जो हमने सीरा लाला को भोग लगाया था वो तो हमने सब लोगों को खिलाया था, हमारे सामने जितने लोग भी बैठे थे उनको भी खिलाया था। सब लोग बड़ा खुश हो गए थे, बोले कितना स्वादिष्ट है। लाला के भोग लगने के बाद ऑफकोर्स स्वादिष्ट हो जाता है चीज़ें। तो एक ये पानी की बॉटल हमारी है और एक वो लाला की पानी की बॉटल है। आप दोनों पानी की बॉटल अलग रखिएगा। लाला की पानी की बॉटल से आप उनको पानी पिलाइएगा, बाद में अपनी बॉटल में आप मिक्स कर सकते हैं अच्छे तरीके से। फिर उसके बाद हमने पारण किया और दोनों लाला को हमने अच्छे तरीके से फिर से लिटा दिया। और ये बचा कुचा सामान देखो, हम अपना धोने का जो होता है, बर्तन धोने का साबुन अपने साथ लेके चलते हैं। बर्तन धोने का, कपड़े धोने का, नहाने का, हर एक चीज़, कोई चीज़ का एकदम ऐसे लापरवाही नहीं होनी चाहिए। टॉवल वावल तो हमने फटाफट सब धो के ऊपर सुखा दिया है क्योंकि हम डेढ़ घंटे में पहुंच जाने वाले हैं मथुरा श्री जी की कृपा से। और ये दोनों जन खूब मस्ती में हैं, खूब प्यार कर रहे हैं, मम्मी के पास आ रहे हैं, बैठ रहे हैं, लोग यहाँ वहाँ से आ रहे हैं। तो आप इस तरीके से अपने लाला को आराम से लेके जा सकते हैं। लोग डरते हैं ट्रैवलिंग में लेके जाने के लिए, लेकिन देखिए अगर आप दो तीन दिन के लिए, दस दिन के लिए जा रहे हैं तो लाला को प्लीज़ अकेले मत छोड़िए। कोई कुछ भी बोले, किसी को, किसी की बात को मत सुनिए। आपका भाव आपके ठाकुर जी को लेके कैसा है, कैसा प्रेम है, वो इम्पोर्टेंट है, है ना। लोग तो कहीं ना कहीं से रोक टोक करने ही वाले हैं, उनके हिसाब से तो कुछ भी सही नहीं है, लेकिन हम अपने बच्चे को घर पे नहीं छोड़ सकते। तो अगर एक दिन की बात है तो हाँ ठीक है, तीन चार घंटे की बात है तो हाँ चलो घर में है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन एक दिन से ज़्यादा जा रहे हैं तो अपने साथ लेके जाएं। इसके पहले मैंने आपको व्लॉग में बताया, एक व्लॉग अपलोड किया जिसमें मैंने बताया कि आपको क्या-क्या चीज़ें अपने साथ लेके जानी है जब आप लाला को लेके ट्रैवलिंग करते हैं, तो वो व्लॉग भी आप देख लीजिएगा तो आप, आपको आइडिया हो जाएगा। ये हम बैग लेके आए थे, इसी में हमने लाला की टिफ़िन वगैरह है, जो खाने की चीज़ें हैं वो रख ली थी, क्योंकि वो ब्लैक वाला जो दूसरा बैग था जिसमें बाबू के कपड़े थे उसमें जगह बिल्कुल भी नहीं था हमारे पास। और ये हम मथुरा पहुंचने वाले हैं, तो हमने दोनों जन को अच्छे तरीके से उठा लिया है। और हमारे साथ ऑलरेडी पाँच छः लोग हैं, लेकिन सबकी सीट एक साथ नहीं है, अलग-अलग सीट मिली है हम लोगों को। और जो एक और यहाँ पे माता जी थी वो, वो सीट पे जाने को तैयार नहीं थे, तो हमको अलग-अलग बैठना पड़ा। मतलब कि चलो कोई बात नहीं है, एक ही बोगी में थी, कोच में थी, लेकिन अलग-अलग सीट थी सबकी। अब ये मैंने कुंज बाबू को अच्छे तरीके से इसलिए बांध दिया है ना क्योंकि यहाँ पे थोड़ी सी ठंड है, और कुंज बाबू को मैंने ठंड का कपड़ा नहीं पहनाया था, नॉर्मल कपड़े पहनाए थे। तो अब आप आ गए हैं बाहर, और ये देखो ये कुंज बाबू को ऐसे लेके आई थी मैं। हम जब जा रहे थे ना बोरीवली स्टेशन पे, तो मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि हम कैसे दोनों जन को उठाएंगे। तो एक माता जी आ गई थी घर पे, तो उन्होंने कुंज बाबू, नंद बाबू को ले लिया था और कुंज बाबू आ गए थे मेरे पास, क्योंकि कुंज बाबू किसी के पास जाते नहीं है, क्योंकि वो जानते नहीं है ना किसी को, तो वो जल्दी <laughs> जाती नहीं है किसी के पास। तो मैं ऐसे लपेट वपेट के आई थी, पूरा सर्वर कवर करके, ताकि किसी को पता नहीं चले। और ये श्री जी की कृपा से हम पहुँच गए हैं मथुरा। ये देखिए हमारा प्यारा मथुरा, हरी बोल। तो यहाँ पहुँच के हम सबसे पहले क्या बोलेंगे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण कृष्ण, हरे हरे राम हरे राम राम राम, हरे हरे, जय जय श्री राधे। और ये बैठ गए हमारे कुंज बाबू मेरे पास और यहाँ पे भाई सब बहुत ज़्यादा हवा चल रही है। मतलब ठंड में आना, हाँ भीड़ तो कम होती है लेकिन ठंड में बड़ी तकलीफ़ है भाई, Vrindavan की ठंड बहुत बहुत भयंकर है। और ये देखिए ये पूरा वॉल पेंटिंग किया हुआ। आप यहाँ पे आएंगे ना, यहाँ का एक एक अनुभव, हवा, हर चीज़ ऐसे लगता है कुछ अलग ही है, बहुत अलग अनुभव। ये बाकी सारी जगहों से अलग है, इसीलिए कहते हैं इसे श्री Vrindavan धाम, हमारे राधा कृष्ण का स्थल। आज भी यहाँ आते हैं, आज भी यहाँ भ्रमण करते हैं। Vrindavan छोड़ के राधा कृष्ण कहीं भी नहीं जा सकते। तो सीधे हम पहुँच गए परिक्रमा मार्ग पे और ये रहा एक ब्रिजवासी आंटी है, उनके वहाँ पे हम रुकते हैं और उनके घर पे ही हम रुकते हैं। और ये रहे हमारे प्यारे दोनों लाला, इनको हमने ये वाला बेड दे दिया है। और जैसे मैंने कहा स्प्रे में जो पानी था राधा कुंड का, वही हमने स्प्रे किया। ये बाजू वाला बेड मेरा है, हम लाला के बेड पे उनकी सारी चीज़ें रखेंगे ताकि मेरी चीज़ों से वो मिक्स ना हो जाए <laughs> क्योंकि थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है ना सारी चीज़ें। अब नेक्स्ट ब्लॉग का वेट कीजिए। हरी बोल।